गुड मॉर्निंग मॉडर्न स्टार्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे से होंगे और अपनी पढ़ाई को मन से कर रहे होंगे। बच्चों, अपनी हिंदी व्याकरण की किताब निकालिए और चैप्टर टू पार्ट दो वर्ण विचार पढ़ते हैं आज हम। पेज नाइन ओपन करिए। वर्ण वर्ण क्या होते हैं आइए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है। इन इनके टुकड़े नहीं किए जा सकते, ठीक है। तो ऐसे शब्द जो सबसे भाषा की सबसे छोटी इकाई होती हैं उन्हें हम वर्ण कहते हैं और इनके टुकड़े नहीं किए जा सकते। जैसे कि मोर, अगर मान लो मोर लिखा हुआ है तो मोर का टुकड़ा अगर हमें करना है तो हम लिखेंगे म ओ र अ, तो ये हो जाएगा आपका मोर। मोर जो है आपका म ओ र अ, इन वर्णों से मिलके बना हुआ शब्द है, ठीक है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वनि जिसके खंडन नहीं किए जा सकते उसे वर्ण कहते हैं। आप अपनी कॉपी में सबसे पहले पाठ दो लिखेंगे, वर्ण विचार लिखेंगे और उसके बाद में आप हेडिंग डालेंगे वर्ण। वर्ण हेडिंग डालने के बाद में ये डेफिनेशन आप अपनी कॉपी में नोट करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद लिखेंगे वर्ण के प्रकार। वर्ण के प्रकार हिंदी भाषा के अनुसार वर्ण के दो प्रकार होते हैं, स्वर एवं व्यंजन। इतना आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। तो सबसे पहले आप अपनी कॉपी में डालेंगे पाठ दो वर्ण विचार, हेडिंग डालेंगे वर्ण, वर्ण की परिभाषा लिखेंगे और फिर हेडिंग डालेंगे वर्ण के प्रकार और ये प्रकार लिखेंगे। अपनी हिंदी व्याकरण की कॉपी में आपको इतना करना है। चैप्टर नंबर वन भाषा हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जिन बच्चों ने ना किया हो वो अपना स्कूल के चैनल पे जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे स्वर की। तो बच्चों स्वर वो होते हैं जो अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ये सारे आपके स्वर में आते हैं। कुल मिला के ग्यारह स्वर होते हैं, ठीक है। ग्यारह स्वर कौन कौन से होते हैं? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, औ। अंग और आहा जो है वह आपका अनुस्वर, अंग जो है अनुस्वर अंग, और चंद्रबिंदु वाला जो आपका शब्द होता है वो अनुनासिक और आहा जो होता है वह आपका विसर्ग कहलाता है, ठीक है। स्वर की मात्राएं आप सबको पता है, मात्राओं का ज्ञान आप सबके पास है। अ की कोई मात्रा नहीं होती, आ में एक खड़ी पाई लगाते हैं, ई में इस तरीके की मात्रा लगती है और बड़ी ई में इस तरीके की मात्रा लगती है, उ ऐसे लगता है और बड़ा उ ऐसे मात्रा लगती है, ठीक है। री की मात्रा ये रही, ए की मात्रा, औ की मात्रा, अंग की मात्रा और आ आहा के लिए ऐसे, चंद्रबिंदु के लिए ऐसे और अंग के लिए ऐसे बिंदी लगाते हैं, ठीक है? तो I hope आप सभी को समझ में आया होगा कि मात्रा कहाँ क्या कैसे लगती है। ना आया हो तो आप मुझसे एक बार फिर से पूछ सकते हैं, ठीक? अब देखते हैं कि कुछ मूल रूप क्या होते हैं, ठीक है? ये आपको कुछ शब्द दिए हुए हैं प्रयोग करके जिनको बनाया गया है। कहीं कोई सब दिक्कत हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, आप इन्हें रीड करेंगे। नेक्स्ट आपका होता है व्यंजन, ठीक है? व्यंजन स्वतंत्र नहीं होते, इनको बोलने के लिए हम स्वर का प्रयोग करते हैं। अ, छोटे अ शब्द का स्वर का प्रयोग हम हमेशा करते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, अ, च, छ, ज, झ, ञ, इन सबको बोलने के लिए हम लास्ट में अ यूज़ कर ही रहे हैं। तो ये सारे जो हैं व्यंजन जो भी होते हैं वो अ स्वर से, छोटे अ स्वर से मिलके बने हुए होते हैं। ये टोटल पैंतीस होते हैं, ठीक है? ये कुल पैंतीस स्वर होते हैं, ठीक है? आप पढ़ सकते हैं यहाँ कौन-कौन से व्यंजन होते हैं। तो आपने अपनी कॉपी में अभी तक लिखा था वर्ण की डेफिनेशन, वर्ण के प्रकार। इसके बाद आप लिखेंगे स्वर। स्वर को लिखने के बाद में स्वर के आप एग्जाम्पल लिखेंगे, मीन्स कितने स्वर टोटल होते हैं ये आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है? नेक्स्ट आपको लिखना है व्यंजन और सारे व्यंजन के नाम लिखने हैं। हम्म, ये पैंतीस व्यंजन आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन करने हैं। फिर संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन कुछ ऐसे व्यंजन होते हैं जो चार, हिंदी भाषा में चार संयुक्त व्यंजन है, जैसे छ, त्र, ज्ञ, श्र। ये आपके संयुक्त व्यंजन है जो दो व्यंजन के साथ में मिलके बने होते हैं। जैसे छ, छ बना होता है क और श से, ठीक है। त्र ये आपका बना होता है त और र से। ज्ञ, ज्ञ जो है आपका बना है ज और ज्ञ से, ठीक है। और श्र आपका बना है स और र से, ठीक। आप जब भी इनको बोलेंगे जैसे छ, तो आपको क और श दो सुनाई देगा, श, ठीक है। त्र, त और र दो संयुक्त शब्द से मिलके बने हैं। अब हम बात करेंगे र के विभिन्न रूप की। र जो है एक इस तरीके से लिखा जाता है, जो नॉर्मल र होता है ऐसे लिख देते हैं। एक ररेफ वाला र कहलाता है जो ऊपर की तरफ मात्रा लगाता है। नेक्स्ट र होता है ऐसे एक लाइन टाइप की खींची जाती है, उसको भी हम र ही पढ़ते हैं, जैसे कर्म, प्रहार, समुद्र, व्रत, ठीक है। और दूस एक होता है जिसमें हम नीचे उल्टा वी की तरह लिखते हैं, जैसे ड्रामा, ट्रंक, ठीक है। इस टाइप के जो भी शब्द आपके होते हैं।
ये कहलाते हैं र के विभिन्न रूप, ठीक? तो आइए देखते हैं कि आपकी बुक में एक्सरसाइज में क्या क्या है। तो सबसे पहला आपका एक्सरसाइज वर्क है वर्णमाला पूरी करो। वर्णमाला पूरी करो बच्चों, आपको वर्णमाला लिखनी आती है, मुझे पता है आप सभी भर लेंगे इसमें। अ, आ, इ, ई से लेकर के क से ह तक भरना है, ठीक है? तो आप इसको भर सकते हैं अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, औ, ठीक है? इतना आप भरेंगे। फिर क, ख, ग, घ, अंगा, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ढ़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, ख, श, ह, छ, श, ह, ठीक? इतना भरने के बाद में आपको अनुस्वर और अनुशा अनुस अनुनासिक लगाना है, ठीक है? इसको लगाने के लिए आप लिख सकते हैं पंकज। पंकज में आपको अंक की मात्रा लगानी है, आँख में चंद्रबिंदु लगेगा, मुंह में चंद्रबिंदु लगेगा, शंकर, चांद, माँ, कंगन, बंदर, कांटा, पाँच, इस तरीके से लिखना है। फिर इसके बाद नेक्स्ट आपको मात्रा लगानी है। तो पहला है आपका ज्ञान, हम्म, दूसरा है शरीर, तीसरा है दस, दस में कोई भी मात्रा नहीं लगेगी, बिना मात्रा का शब्द है ये। पास, धर्म, चाक, ठीक है, भारत, सखी, वृक्ष, काल, ये आपको मात्रा लगा करके अपनी किताब में ही करना है। ये सारी एक्सरसाइजेस आपको अपनी बुक में ही करनी है। नेक्स्ट आपको र के विभिन्न रूप लिखने हैं। तो ये रहा रेलगाड़ी, कृषक, वर्षा, सूर्य, सर्प, ज्वार, ठीक है, ये आपके हो गए उसके विभिन्न रूप। नेक्स्ट आपको वर्ण मिला करके लिखना है। तो म, न, उ, श, य, अ। तो म, म के साथ में छोटा उ बन गया पूरा म, न, न पे उ की मात्रा, ये बन गया आपका उ, मनु, उ बन गया। और श, श में कुछ भी नहीं है, अ भी नहीं लगा है, तो ये आधा श है। य, मनुष्य, ठीक है। नेक्स्ट है आपका विश्वास, कश्मीर, पर्वत, त्योहार और पत्थर। इस तरीके से आपको ये एक्सरसाइज अपनी कंप्लीट करनी है। बच्चों, बुक वर्क, कॉपी वर्क दोनों एक साथ करके आपको अपनी व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करना है। अपने काम को स्वच्छता के साथ करिएगा और कहीं भी कोई भी कटपिट मत करिएगा। Neat and clean hand writing में इसको लिख करके आप मुझे शो करेंगे, व्हाट्सएप ग्रुप पे शो करेंगे। कोई और डाउट हो वर्ण को लेकर के, स्वर को लेके या व्यंजन को लेके, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, इसी के साथ आपका ये चैप्टर फिनिश होता है। Thank you, have a nice day to all.